Guys welcome back to my ये वीडियो क्लास ट्वेल्थ के उन स्टूडेंट्स के लिए है जो भी अभी क्लास ट्वेल्थ में आए हैं। तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं आज आप लोगों को इसमें karneliya ka geet, इसकी समरी यानी इसका फुल कंसेप्ट आपके साथ डिस्कस करूँगी। और इसे देखने के बाद स्टूडेंट्स ऐसा कोई सा भी क्वेश्चन नहीं होगा जिसे आप लोग सॉल्व ना कर पाएँ। स्टार्ट करते हैं फुल कंसेप्ट के साथ। karneliya ka geet, इसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद हैं, जिनके बारे में मैं ऑलरेडी अपनी पिछले वाली वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ। आज हम पाठ का परिचय स्टडी करेंगे। तो karneliya ka geet Jaishankar Prasad के आपको याद रखना है। इसके लेखक कौन है? जयशंकर प्रसाद है, पहला पॉइंट। और जयशंकर प्रसाद के प्रसिद्ध नाटक यानी जो उसका फेमस नाटक है आपको याद रखना है, उसे चंद्रगुप्त से लिया गया है। ठीक इसी तरह जिस तरह देवसेना के गीत को जयशंकर प्रसाद के प्रसिद्ध नाटक स्कंदगुप्त से लिया गया था, ठीक उसी तरह आपको याद रखना है कि कार्नेलिया के गीत को कौन से नाटक से लिया गया है? चंद्रगुप्त नाटक से लिया गया है। अब आगे बोला है कि सिकंदर के सेनापति सेल्यूकस, वेरी इंपॉर्टेंट, आपको याद रखना है यहाँ पर कि जो कार्नेलिया है वो सिकंदर के जो सेनापति हैं, इसका नाम सेल्यूकस है कि बेटी कार्नेलिया है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो आगे बोला गया है जो कार्नेलिया है वो सिंधु नदी के तट पर खड़े होकर के भारत की गौरव गाथा तथा अद्भुत प्राकृतिक सौंदर्य को देखती हैं। अगेन वेरी इंपॉर्टेंट, तो आप याद रखेंगे कि जो कार्नेलिया है वो सिंधु नदी के तट पर खड़े होकर के हमारे भारत की गौरव गाथा और उसके काफ़ी अद्भुत सौंदर्य को देखती हैं। आपको याद रखना है यहाँ भारत की बात की जा रही है तो इसे अपना देश मानने लग, यानी यहाँ की प्रकृति कितनी अद्भुत है कि जो देव से जो कार्नेलिया है उनको ये देश अपना सा लगता है। तो अब आगे बोला गया स्टूडेंट्स कि वो कहती हैं जो भारत है, जो हमारा देश भारत है, वो स्थान है जो माधुर्य और लालिया से भरा हुआ, यानी यानी ऐसा देश है जो गुणों से भरा हुआ है। ये वो स्थान है जो हमारा देश है वो बहुत माधुर्य है और गुणों से भरा हुआ है। आगे बढ़ते हैं। अब जहाँ पर क्या होता है, जहाँ अनजान व भूले भटके जिन्हें रास्ता नहीं मिल रहा है, जो बिल्कुल अनजान है, लोगों को भी यहाँ क्या मिल जाता है स्टूडेंट्स, आश्रय मिल जाता है, यानी स्थान मिल जाता है। अनजान लोगों को और भूले भटके लोगों को भारत देश अपना सा लगता है, तो उन्हें यहाँ जगह मिल जाती है। तो आगे बोला गया है कि दूर देशों से आए हुए वेरी इंपॉर्टेंट रंग बिरंगे पक्षी भी भारत में ही अपना घोंसला बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर पक्षियों के बारे में बोला है कि जो पक्षी हैं वो अपना घोंसला भी भारत में बनाना चाहते हैं।
और यहाँ के लोग दूसरों के दुख तकलीफ़ों को देखकर अत्यंत भावुक हो जाते हैं। तो भारत के लोगों की विशेषता बताइए स्टूडेंट्स कि अगर वो दूसरे लोगों के दुख को देखते हैं, उनकी दुख तकलीफ़ों को देखते हैं तो वो अत्यंत क्या हो जाते हैं, भावुक हो जाते हैं, वो उनके दुख में दुख होने लगते हैं, दुखी होने लगते हैं। और जो बड़ी बड़ी विशाल समुद्र की जो लहरें होती हैं, लहरें भी स्टूडेंट्स बोला गया कि वो भी भारत के किनारों से टकरा करके शांत हो जाती हैं। जब ये बड़ी बड़ी विशाल समुद्र की लहरें भारत से टकराती हैं तो उन्हें आराम मिल जाता है, यानी वो बिल्कुल शांत हो जाती हैं, जैसे उन्हें सहारा मिल गया हो। तो आपको ये पॉइंट्स याद रखने हैं। आगे बढ़ते हैं, यानी अर्थात बताया गया है उन्हें भी यहीं आकर आश्रय मिलता है, यानी लहरों को भी पक्षियों की तरह बताया गया है कि जैसे उन्हें भी यहाँ करके आराम मिलता हो। तो यहाँ से स्टूडेंट समरी होती है कंप्लीट। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से ये समझ में आई होगी। Thanks for watching.